तो यार अपने पात आ चुकिए रियल मी टेक लाइब वाच एस 100 काफी लंबा नाम है लेकिन जो भी यार यह डीजो वाच टू स्पोर्ट्स की तरह ही है अल्मोस्ट तो कैसी है दिखने में वाच क्या-क्या है इसके फीचर्स और पर्फॉर्मेंस कैसी रहती है इसी जानेंगे कि आप लोगों को यह स्मार्ट वॉच लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए तो बिल्कुल भी स्किप मत करना वीडियो को एंड तक देखना आप कंटेंट चेक करते हैं बॉक्स के सबसे पहले यहां पर आपको मिल जाता है एक यूजर गाइड जिसके तुरू आप इस स्मार्ट वॉच को अपरेट करने वाले हो इसके अलावा यहां पर आपको एक पोगो पिन वाला चार्जिंग केवल देखने को मिल जाता है और ठीक ठाक क्वालिटी है इसकी जैसे सबकी होती है इसके अलावा यहां पर आपको ओवियसली मिलती है स्मार्ट वॉच भी यहां पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली विजिबिलीटी की काफी सही मिल जाती है आउट्डोर में भी सनलाइट में बोड़ी सी प्रावलम होने वाली है आपको ओवर ओल यार इस प्राइज रेंज के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो बढ़िया आता तो यहां पर भी इस स्मार्ट वाच को भी मैंने ऐसे ही चेक किया और एसाज विजिबिलीटी को लेकर कोई दिक्कत फेस नहीं करी अभी तक तो ओवर ओल डिस्प्ले में मैं प्राइस के हिसाब से फिर इनफ काऊंगा बेकार नहीं काऊंगा अच्छी ही है बात करूं मैं इसके कुछ बेसिक फीचर्स की तो इसी स्मार्ट वाच में आपको कैमरा कंट्रोल, म्यूजिक कंट्रोल और वैदर का सपोर्ट मिल जाता है जो के काफी सही चीज लगी मुझे प्राइस के अकॉर्डिंग साती हेल ट्रेकर्स की बात करूं तो यहां पर आपको हार्ट इस प्योर टू स्लीप मॉल्टरिंग ब्रीथ मोड और बोड़ी टेंपरेचर जैसे काफी तगड़े फीचर्स मिल जाते हैं साती यहां पर आपको फ्लेश लाइट मिल जाती है और इसके अलावा फाइंड माई फॉन का भी ऑप्शन दिया गया है इसके अलावा स्पोर्ट मोड की बात करूं तो 24 स्पोर्ट मोड के साथ आती है यह स्मार्ट वाच और काफी अच्छी तरीके से वर्क भी करती है जिसके बारे में हम आराम से आगे बात करेंगे रिस्ट वैक अप की बात करूं तो यार हर बार अच्छी तरीके से वर्क करता है अभी तक रिस्ट वै और app UI की बात करूं तो app UI भी काफी ज़्यादा smooth है legs ऐसा issue आप इसमें face नहीं करोगे उपर से नीचे swap up करते हैं आपको यहाँ पर notification देखने को मिल जाती है left से swap up करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ shortcut widgets मिल जाते हैं जो कि हरी smart watch में ऐसे ही होते हैं आपको बहुत सारे पीचर्स में आजाते हो और main menu के अंदर आपको बहुत सारे features मिल जाते हैं जो कि इस smart watch में दिये गए है UI काफी smooth है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है build and design की बात करूँ तो यहाँ पर metallic frame जैसा दिखने वाला plastic frame दिया गया है और back side में भी आपको plastic ही दिया है कहीं भी यहाँ पर metal का use नहीं किया गया है सिवाय strap के pin के तो यहार यह काफी जीब चीज लगी पहले जो images में देख रहे थे हमें ऐसा लग रहा था metallic body है बट यह metallic body नहीं है fully plastic body है थोड़ी बहुत ठीक टाक quality है इसकी plastic की strap की बात करूँ तो 20 mm का यहाँ पर strap मिल जाता है और strap की quality ना काफी जवरदस तैयर काफी ज़्यादा soft है रेशेज यह इसिंग जैसे आपको कोई भी problem यहाँ पर नहीं होने वाली है तो हाँ काफी ज़्यादा अच्छा material यूज किया है यहाँ पर आपको कोई भी ghost cutting देखने को नहीं मिलती है बाकि यहाँ पर buckle में आपको plastic का यूज किया गया है तो यह चीज आप लोग देख लेना health trackers की बात करूँ तो काफी सारे health trackers इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं सबसे पहले मैं heart rate की बात करना चाहूँगा जोगे मैं काफी बार use पहले भी कर चुका हूँ तो heart rate की जो इसकी accuracy है वो बहुत ही जवड़ अदस्त है यार मतलब काफी कमाल का काम करती है स्मार्ट वाच जैसा कि अभी भी आप लोग देख पा रहे हो ऑक्सिमेटर की रीडिंग और वाच की रीडिंग सेव यहां पर शोग हो रही है इसके अलावा बात करूँ मैं यहां पर SPO2 की तो यहां पर थोड़ा सा टाइम लेती है यह वाच बट यहां पर भी आपको काफी अच्छी accuracy देखने को मिलती है क्योंकि यहां पर आपको dedicated sensors प्रोवाइट किये गए हैं अंडर 2000 आपको यह चीज बहुत ही काम smart watches में देखने को मिलता है तो यह smart watch यहां पर काफी कमाल का काम करती है बात करूँ इसके main feature की main highlight feature की जो कि है body temperature तो body temperature में भी मैंने इसको काफी वार यूज़ किया तो यहां पर आपको एक एक आध रीडिंग का फर्क देखने को मिलता है जादा देखने को फर्क नहीं मिलेगा बट हाँ यहां पर भी आपको अच्छी accuracy मिल जाती है 85% आप कहा सकते हैं यहां पर अक्यारेसी देखने को मिलती है बात करता हूं मैं इसके surface टेस्ट की तो मैंने काफी बाहर इसको चेक किया स्टैप पे भी टेबल पे भी तो आपको कोई भी रीडिंग नहीं देती है हाँ यह smart watch आपको कोई pop-up भी शो नहीं करेगी बट रीडिंग भी नहीं देती है कि अभी बात करते हैं और sports mode की तो यहां पर आपको कोई भी in-app GPS देखने को नहीं मिलता है तो मैंने यहां पर काफी देर इस smart watch को पहन कर वाक करी ताके आप लोग को एक accurate detail दे पाऊं तो यहां पर जब वाक करने के बाद जो result आया वह काफी बैतरीन और काफी ज्यादा इंप्रेसिव लगा मुझे पाच मिनट सम्तिंग मैंने पर वाकिंग करिए और जो इसका रिजल्ट है वह काफी अच्छा है मतलब बीपीम आपका आपके स्टेप्स यह सारी चीज़े बहुत अच्छी तरीके से यहां पर मेजर करके यह बहुत शो करती है क्योंकि आप कभ यह तोड़ी सी अजीब लगती है और नोटिसेवल भी है बाकि यहां पर आपको फुली प्लास्टिक का यूज किया गया और प्लास्टिक का क्वालिटी ना आपको ओके ओको ही लगने वाला यहां पर बहुत अच्छी क्वालिटी नहीं है बाकि यहां पर जो बकल इस्ट् जादा value for money है क्यों यह मैं बताता हूं फर्स्ट रीजन यह कि यहां पर आपको body temperature मिल जाता है और यह वर्क भी काफी अच्छी तरीके से करता है जो कि काफी सही चीज है प्राइस के हिसाब से पाकी यहां पर आपको alarm का भी option मिल जाता है यानि कि बहुत से आप alarm set कर सकते हो ज इंसर्स मिल जाते हैं जिसकी वैसे आपको इस smart watch में काफी तगड़ी accuracy मिलने वाली है तो यार अगर आप इस watch से build quality हटा दो यानि कि आपकर आप compromise कर सकते हो build quality से तो definitely इस watch को check out कर सकते हो link description में वासे देख लेना लेनी हो तो ले लेना और न कोई दिक्कत नहीं है और भी बह सब्सक्राइब कर दोगे उतना अच्छा है बाई बाई